Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को हलषष्ठी व्रत की शुभकामनाएँ। तो आज का वीडियो है हलषष्ठी व्रत में जो हम चावल यूज करते हैं, जिन्हें tinni ka chaval कहते हैं, जो आप देख सकते हैं इस तरह के दिखते हैं। इस व्रत में माताएं बिना बोया जोता जो चीज़ होता है वो खाती हैं, यानी कि जिसमें हल का प्रयोग नहीं होता है, क्योंकि इसको जो है जो कृष्ण जी के बड़े भाई थे बलराम जी, उनका हलधर भी नाम था, तो उन्हीं के जन्मदिवस के रूप में मनाया जाता है। यानी जिसमें हल का प्रयोग नहीं होता है ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन इसमें किया जाता है। तो उनमें से एक है ये tinni ka chaval. वैसे चावल इस तरह का होता है और इसमें नारी का साग या भैंस का दूध भी लिया जाता है। वैसे तो इसको बनाना बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन मेरा फिर भी ये काम है कि आपको छोटी सी छोटी चीज़ों के बारे में बताऊं। ये चावल पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है। तो देखिए ये पकने के पहले चावल ऐसा होता है, इसमें थोड़ा सा धूल मिट्टी ज़्यादा होता है, तो इसको पहले हम निकाल लेंगे एक बड़ी सी थाली में और इसको अच्छे से पछोड़ लेंगे और जो इसमें कंकड़ वगैरह हों उनको साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए कितना इसमें धूल निकल रहा है। और अगर आप थाली में या सूप में पछोड़ नहीं पाते तो आप इस तरह की छन्नी ले लीजिए। मैं भी ये छन्नी रखती हूँ, इससे इसकी धूल और छोटे-छोटे कंकड़ निकालना आसान होता है। तो मैं इसी छन्नी से ही इसको पहले छान लेती हूँ और फिर उसका धूल मिट्टी सब निकल जाता है आराम से। उसके बाद जो बड़े कंकड़ होंगे उनको हम आराम से बीन लेंगे। और इसको साफ़ करने के बाद अब हम इसे तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रख देंगे, क्योंकि ये चावल पकने में टाइम लगता है। पहले हम इसको दो तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसके बाद हम इसे पानी डाल के रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। ये नॉर्मल चावल से दो गुना टाइम लेते हैं भिगोने के बावजूद पकने में। तो अब हम इसको भिगो के ढक के रख देते हैं। तो ये देखिए चावल थोड़े से फूल गए हैं, इनको हम तोड़ के आपको दिखाते हैं। तो ये थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। और अब हम इसको पकाने के लिए कुकर लेंगे, क्योंकि ये टाइम लेता है, तो कुकर में हम जब पकाएंगे तो ये जल्दी से पकेगा। और ये मैंने एक कटोरी बनाया है, तो ये मैंने एक कटोरी इसमें चावल डाल दिया। तो इसके चार गुना इसमें हम पानी डालेंगे। चार कटोरी मैंने पानी डाल दिया है। और अब हम इसे गैस पे चढ़ा देते हैं लिड लगा के। और इसको पहले हम दो सीटी लगा लेंगे तेज़ आंच पे, और फिर इसको थोड़ा सा स्लो कर देंगे आंच को, और फिर इसको पाँच से दस मिनट करीब ऐसे पकने देंगे। तो देखिए सीटी आ गई है और इसमें से थोड़ा सा पानी निकलता ही है, क्योंकि इसमें हमने घी वगैरह कुछ नहीं डाला है। या तो आप बड़े कुकर में बनाइए। तो गैस ऑफ करने के बाद जब कुकर की सीटी रिलीज़ हो गई, उसके बाद मैंने खोला तो ये देखिए चावल अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
और इस चावल को ऐसे ही खाया जाता है। कुछ लोग नमक डाल के खाते हैं, कुछ लोग ऐसे ही खाते हैं। नमक जो यूज़ किया जाता है वो सेंधा नमक होता है और इसके साथ में आप दही सर्व कर सकते हैं, उसके साथ ये टेस्टी लगता है। तो ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। और आपके यहाँ किस तरह से बनाया जाता है, कैसे खाते हैं, खीर बना के या ऐसे ही, कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you for watching video.